नमस्कार, मैं Brij mohan suri, motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, स्वागत कर रहा हूं आपका आपके चैनल में। आप जानते हैं कि इस चैनल में प्रतिदिन एक उपाय बताया जाता है। ये उपाय आप कोई भी कर सकता है, यानी आप पर कोई भी दशा है, आप किसी भी राशि के स्वामी हैं, कोई भी व्यक्ति इस उपाय को कर सकता है। जो आज नए हैं वो समझ लें कि आप यह उपाय करने से अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। बहुत महत्वपूर्ण बदलाव आपकी जिंदगी में आ सकते हैं। यह उपाय आप सूर्य डूबने से पहले करें तो बहुत अच्छा है। सूर्य डूबने के बाद वाला उपाय यदि होगा तो स्पेशल बताया जाएगा। इसलिए इस उपाय को दिल से कीजिए, क्योंकि यह उपाय आपकी जिंदगी बदल सकते हैं और बहुत लोगों की जिंदगी बदल भी चुकी है। तो आइए जानते हैं आज का उपाय। अब हम बात करेंगे 23 जुलाई 2020 के उपाय की। <clears throat> मैंने आपको बताया था कि धन प्राप्ति के विभिन्न हम उपाय करेंगे। बहुत सारे लोगों के मैसेज आए 22 तारीख के मैसेज के लिए, यानी उपाय के लिए, कि क्या यही उपाय 15 दिन करना है? जी नहीं, 15 दिन में रोजाना नया उपाय बताया जाएगा, वो करना है। जैसे आज का उपाय बताने वाला हूँ, ये 23 तारीख का है। और यदि आप इन उपायों का अधिक लाभ लेना चाहते हैं तो आगे दूसरों को भी ये सब उपाय बताइए, इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। तो आज का जो उपाय है वह है धन प्राप्ति। यदि आप करना चाहते हैं, बहुत सारा धन चाहते हैं कि आपको मिले, आपका योग खुले, आपका व्यापार नौकरी चले, कर्ज मुक्ति हो, तो ये सारे उपाय आप कीजिए, बहुत अधिक लाभ आपको मिलने वाला है। सावन के महीने के विशेष उपाय हैं ये, जो मैं आपसे प्रतिदिन ग्रहों के अनुसार करवा रहा हूँ। गुरुवार है, एक नारियल ले लीजिए, जैसा नारियल पिक्चर में दिखाया गया है, उसको छील कर परमात्मा के श्री चरणों में रख दीजिए और हाथ जोड़कर प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, हमारे समस्त संकट दूर कीजिए और इस नारियल को अमृत स्वरूप बना दीजिए। हमारे रास्ते में जो नुकसान बाधा आ रहे हैं, जो कर्ज मुक्ति हो रही है, जो धन की प्राप्ति नहीं हो रही है, वो तेजी से हो, तेजी से हमारे घर में धन आए, ताकि हम अपनी ज़रूरतों के साथ साथ लोगों का भी भला कर सकें। और फिर उस नारियल को फोड़कर जितने अधिक से अधिक लोगों में बांट सकते हैं बांटें, खुद भी खाएं, घर में भी बांटें, बाहर दे सकते हैं ठीक है, नहीं तो आप सब खा सकते हैं। नारियल की चटनी मत बनाएं, नारियल को किसी और अवस्था में मत खाएं, प्रसाद के रूप में ही खाना है, जैसे मैंने आपको बताया है।
ये उपाय आपको बहुत अधिक लाभ देगा। आज के दिन किया गया ये नारियल का उपाय आपको शक्ति देगा, आपके भाग्य को उज्जवल करेगा, आपकी किस्मत को जगाएगा और आपको तेज़ी से आगे की ओर ले जाएगा। इसलिए आज का उपाय अपने आप में एक विशेष महत्व रखता है, अपने आप में शक्तियाँ देता है, इसलिए मैंने ये उपाय आपको बताया है। जन्म कुंडली में भी बहुत सारे ग्रह होते हैं जिन्हें हम देखकर आगे बढ़ते हैं, जिन्हें देखकर हम उनके हिसाब से उपाय करते हैं तो ज़िंदगी बदल जाती है। परंतु जन्म कुंडली के साथ साथ ये उपाय जो हैं रेगुलर, क्योंकि मैं प्रतिदिन एक उपाय बताता हूँ और कितने सालों से ऐसा क्रम चल रहा है और बहुत सारे लोगों की किस्मत बदल चुकी है। यदि आप ये उपाय करते रहें तो आपको बहुत लाभ होगा। और ये जो मैंने आपको बताया था कि ये पंद्रह दिन धन प्राप्ति के उपाय होंगे, क्योंकि सावन के महीने की शक्तियाँ हमें बहुत अधिक धन देती हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप सबके पास अधिक से अधिक धन आए, आपके सभी संकट दूर हो जाएं। इसलिए दिल से आप सब ये उपाय करते रहिए और देखिए कैसे आपको शक्तियाँ मिलती हैं और कैसे आप तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। यहाँ इजाज़त चाहूँगा, यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने से मेरा हौसला बढ़ेगा। और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें, ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें, उनको भी लाभ मिले और जब उनको लाभ मिलेगा तो आपको उसका पुण्य प्राप्त होगा। तो यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यदि आपने जन्म पत्री दिखानी है तब भी आप व्हाट्सएप कीजिए। जन्म पत्री देखने की हमारी फ़ीस होती है। आप जानते होंगे कि जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी। कई बार हम ग्रहों के उपाय करते रहते हैं परंतु हमें लाभ प्राप्त नहीं होता है। हम लगातार ग्रहों के उपाय कर रहे हैं, बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स के पास होकर आ चुके हैं, लेकिन लाभ नहीं मिला है। कारण क्या है? कारण ये होता है कि जन्म कुंडली में योग होते हैं। जब योग एक्टिवेट ना हो, कमज़ोर हो, तो ग्रह काम नहीं करते हैं। और जब ग्रह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपाय कितने भी कीजिए आपको लाभ नहीं, नहीं मिलेगा। कब तक? जब तक कि उस योग को बलि नहीं किया जाता, एक्टिवेट नहीं किया जाता। तो यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिए। सवाल है तब भी व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप का जवाब चार या पाँच दिन में मिलता है। फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।